हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से आप लोग लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल पे कमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, सब्सक्राइब का दिख रहा है, लाइक का दिख रहा है, तो इन तीनों चीज़ों को अपनी अपनी ड्यूटी समझ के पूरा कर दो। इंडिया वर्ल्ड कप जीत चुकी है और उसके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन। एक दूसरे वीडियो पे उसकी बात करेंगे, अभी इस वीडियो पे नहीं करते, ठीक है, क्योंकि मैं कुछ क्वेश्चंस रखे हुए हूँ तो उसी पे डिस्कस करेंगे वर्ल्ड कप को भी। बस ये इतना है कि कह नहीं सकता क्या है, खैर छोड़ो। आ जाओ, पिछला एपिसोड जो था काफ़ी शानदार था, जहाँ हमने देखा हुआ होता है कि फाइट स्टार्ट हो चुकी होती है जूची की जो टीम होती है और टैक्स वर्ल्ड की जो टीम होती है, ये दोनों टीमें एक दूसरे से भिड़ रही होती है। जहां जूची ने इन्हें दौड़ा दौड़ा के मारना शुरू कर दिया था, क्योंकि अब बीस लोग उनके लिए क्या ही खतरा थे, और दो सनेक्सी बीस्टों को भी उन्होंने बुरी तरीके से पेलना शुरू कर दिया था। लेकिन तभी हम देखते हैं कि जूची की टीम की हालत भी खराब होती जा रही थी, क्योंकि ये बंदे भी मरने के लिए तैयार थे, लेकिन मारने के लिए भी तैयार थे। साथ ही उसने आई चेजिंग हेवन फॉर्मेशन का भी यूज़ करना शुरू कर दिया होता है, जो काफ़ी खतरनाक थी। फिर देखते ही देखते अचानक ही हम देखते हैं वहाँ पे फ्लक्चुएशन शुरू हो गए होते हैं और एक क्रैक क्रिएट हुआ होता है, जिससे ताइक्सू बीस्ट और ताइक्सू वर्ल्ड के लोग निकल कर आते हैं, जो कि थाउजेंड्स ऑफ टीम आर्मी होती है और इनकी पावर काफ़ी ज़्यादा होती है। ये सभी एलाइट सोल्जर होते हैं, क्योंकि इनकी जो चेस्ट होती है उसमें तीन रेड क्रिस्टल या दो रेड क्रिस्टल थे। वाइट गॉड आर्मर के अंदर जितने ज़्यादा रेड क्रिस्टल उतनी ज़्यादा एनर्जी। साथ ही हमने ये भी देखा था कि इन्होंने एक लेजर बीम से अटैक किया था, हालांकि जूची ने उसे रोक दिया था, लेकिन अगर ये टकरा जाती या जूची लेट होता तो उसके काफ़ी सारे सोल्जर्स मारे जाते। देन ताइक्सू वर्ल्ड और जूची की टीम के बीच में फाइट होने लगती है, जो कि काफ़ी खतरनाक होती है। और यहाँ हमने ये भी देखा हुआ होता है कि अब जूची को भी रियलाइज हो जाता है कि एम्प्रेस ने शायद उसे फंसाया है और वो फाइट से पीछे हटना चाहता था, लेकिन ताइक्सू वर्ल्ड के लोग उसकी बात नहीं सुनते। वहीं हमने ये भी देखा हुआ होता है कि एम्प्रेस जॉन के बगल में होती है और जॉन को बता रही होती है एंसेस्टर स्टार के बारे में कि तुम्हें अपना एंसेस्टर स्टार ढूंढना चाहिए, कम से कम ट्राई तो करना ही चाहिए कि तुम जितनी ज़्यादा कोई को अपनी बॉडी के अंदर कंडेंस कर सकते हो करो। जॉन की बॉडी के अंदर अब तक थर्टी बिलियन क्वी स्टार कंडेंस हो गए होते हैं। दूसरी तरफ जूची फाइट में जाकर कहता है सभी लोग आप पीछे हटो। जूची अपनी टीम को पीछे की तरफ हटाने के लिए रेडी था और उसने ऑर्डर भी दे दिया था, लेकिन एपिसोड मैंने वही एंड किया था। तो आओ देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है, क्या वास्तव में जूची टीम से पीछे हट जाएगा या नहीं। हालांकि जैसे ही जूची पीछे हटने वाला होता है कि तभी अचानक आवाज आती है, आप कहाँ पीछे हटने की स्ट्रेटजी बना रहे हैं। जूची की आवाज जो कि हर एक हंटर गॉड पैलेस के बंदे को मैसेज भेज रही होती है, अचानक ही रुक जाती है और एम्प्रेस किसी भी टाइम पे जूची के पीछे अचानक से दिखाई देती है, जिस पे जूची ने बिल्कुल भी ध्यान नहीं दिया था। दोस्तों एम्प्रेस तो बिंगुल रैबिट को पकड़े हुए बिल्कुल एकदम टेंशन फ्री खड़ी हुई होती है, जैसे कि उसका इस मामले से कोई लेना देना ही ना हो।
जिससे तो जूची की सोल ही कड़ी हो गई होती है और उसका सिर अचानक ही सिकुड़ गया होता है। तभी जूची की तरफ देखते हुए एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, ये ताइक्सू के वॉरियर से निपटने के लिए सबसे अच्छी जगह है। अगर आप इस मौके को चूक जाते हैं तो मेरे गायब होने के बाद आपके हंटर गॉड पैलेस का भी ओरिजिन समाप्त हो जाएगा। तो आप अभी भी किस बात से डरते हैं और पीछे क्यों हट रहे हैं? क्या आपको कोई समस्या है कि यहाँ हजारों लोगों का बलिदान हो जाएगा? लेकिन आपने अभी भी अपनी फॉर्मेशन की रियल पावर का उपयोग नहीं किया। आखिरकार ये फॉर्मेशन मेरे एक ओल्ड फ्रेंड द्वारा बनाई गई है। मुझे लगता है कि आपको इसका यूज इस तरीके से नहीं करना चाहिए। जैसे ही एम्प्रेस की आवाज़ सुनाई देती है, एम्प्रेस के वर्ड एकदम अलग होते हैं और ये उस टाइम से बिल्कुल अलग थे जब वो जो यान से बात कर रही थी। इन बर्ड्स में नॉन कमिटेड तरीके से पूरी एक ग्लोरी और एक पावर होती है, यानी कि जैसे एक लीडरशिप होती है, एक अलग ही अट्रैक्शन। और ये सुनकर जूची थोड़ा चौंक गया होता है। उसने पहले सोचा था कि एम्प्रेस अपीयर नहीं होगी, लेकिन उसने अचानक अपीयर होकर ऐसी बातों का अंदाजा बिल्कुल भी नहीं लगाया था। वो एम्प्रेस को अपना सिर उठाकर देखता है जो जूची के एक क्लोन के पास खड़ी हुई होती है और यह पहली बार था जब जूची ने रियलिटी में एम्प्रेस को देखा था और इस टाइम पे उसने केवल एम्प्रेस के कैरेक्टर के बारे में ही सुना था। हालांकि पहले उसे लगता था कि एम्प्रेस उतनी अच्छी नहीं जितने की मिथ में उसने सुनी थी, लेकिन अब जब एम्प्रेस उसके आधे हाथ की दूरी में होती है तब वो एम्प्रेस की बॉडी से निकलने वाली स्मेल और एम्प्रेस को पूरी तरीके से देख सकता था। साथ ही उनके चेहरे पर जिस पे कोई भी मिस्टेक नहीं, एकदम प्योर और ब्यूटीफुल चेहरा। जूची को लगा कि उसकी जो सोल है पूरी तरीके से शौक हो चुकी है। इस समय वो वास्तव में एम्प्रेस को देखकर हैरान रह गया होता है और एम्प्रेस का जो अट्रैक्शन होता है वो पूरी तरीके से दिख नहीं रहा था, लेकिन उसका जो चेहरा था और उसकी बॉडी कर्व्स और फिगर वो वास्तव में अभी भी काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट थी। और जब एम्प्रेस स्माइल करती थी तो उसके चेहरे पे पड़ने वाले जो दो प्यारे से डिम्पल थे, ऐसा लग रहा था मानो दो दुनियाओं को तबाह कर दिया गया हो। साथ ही एम्प्रेस के चेहरे पर खुलती और बंद होती हुई आंखें मानो कोई तारा टिमटिमा रहा हो। हालांकि तभी एम्प्रेस अपने हल्के से हाथों को और उंगलियों को फैलाते हुए उनमें हल्की सी मूवमेंट करती है और जूची, जिसे अभी भी कुछ भी पता नहीं था, एकदम सन्नपट एम्प्रेस को देख रहा होता है। अगले ही पल उसे एहसास होता है कि क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन अचानक से हिलने लगी है और ये उसके कंट्रोल के बिना हिल रही है। जो देखकर तो जूची का इंप्रेशन तुरंत ही बदल गए होते हैं। हालांकि सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन और हंटर गॉड पैलेस को इस फॉर्मेशन का यूज करने की इजाजत थी और ये उनकी फॉर्मेशन थी, लेकिन जूची इसकी लिमिटेड पावर को ही यूज कर सकता था। लेकिन इस टाइम पे एम्प्रेस ने सीधे तौर पर सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन को कंट्रोल किया था और एम्प्रेस की पतली उंगलियां इस फॉर्मेशन को अपनी मर्जी से चला रही होती हैं और पूरी की पूरी फॉर्मेशन से चमकदार गोल्डन लाइट निकल रही होती है जो उनके चारों तरफ जगमगाते हुए इकट्ठा हो रही थी। और इस टाइम पे मिस्टीरियस रुइंस लाइट आई के अंदर एक डायग्राम बनने लगता है जिससे काफी पावरफुल प्रेशर प्रोड्यूस हो रहा होता है। सारी की सारी एनर्जी उस आई की रेटिना में कंडेंस होने लगती है और अगले ही पल एक लाइट बीम निकलती है जो बाहर ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट की तरफ चली जाती है। इस रेज ने वाइड को चीर दिया होता है जिसमें खतरनाक पावर थी। इस समय ये पावर उस टाइम से भी ज़्यादा लग रही थी जब जूची ने उसका यूज़ किया था और ताइक्सो बीस्ट की पीठ पर खड़े होकर जी, जिंग हुई जो इस लाइट को देख रहा था वो तुरंत ही ताइक्सो बीस्ट की पावर को अनलेस करता है और उसकी रेड आर्मर को एक्टिवेट कर देता है, जिससे ताइक्सो बीस्ट के ऊपर रेड लेयर छा गई होती है। और ये गोल्डन आर्मर मतलब गोल्डन लाइट बीम से उसका आर्मर उसे प्रोटेक्ट कर सकता था। हालांकि जैसे ये दोनों अटैक टकराते हैं एक तेज एनर्जी ब्लास्ट होता है और ताइक्सो सेनेक्सी बीस्ट की जो रेड डिफेंस शील्ड होती है पागलों की तरह कांपने लगती है, लेकिन थोड़ी देर के बाद यह ढहती नहीं और ताइक्सो सेनेक्सी बीस्ट अपने मुंह को खोलकर एक पावरफुल लाइट बीम अटैक करता है। बात बस इतनी होती है कि यह बीम अटैक लड़ने के लिए नहीं बल्कि अपने आप को बचाने के लिए था और इस गोल्डन रेज की लाइट पावर को रोकने का था। साथ ही इस लाइट रेज की जो पावर थी काफ़ी ज़्यादा हैरत अंगेज होती है, लेकिन ताइक्सू का डिफेंस भी उतना ही ज़्यादा सरप्राइजिंग होता है। हालांकि ऐसा नहीं है कि उनके पास एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस है, बल्कि उनके पास सपोर्ट के लिए पर्याप्त एनर्जी है जिसके कारण वो इससे बच पा रहे हैं। हालांकि ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट के डिफेंस पर अटैक किया गया होता और सीरीज क्राउड सेजिंग फॉर्मेशन की लाइट रेज अभी भी निकल रही होती और रुकी नहीं थी, लेकिन इस पर किया जाने वाला ये अटैक ऐसा लग रहा था अभी भी खत्म नहीं हुआ। और अगले ही पल वॉइड में एक तेज धमाके की आवाज आती है। चारों तरफ जहां पे ये दोनों अटैक टच हो रहे होते वॉइड कांपते हुए ढह रहा होता है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती हैं, अभी भी न जाने कितने ऐसे ताइक्सू बीस्ट होंगे जो सामने नहीं आए। क्या आपको लगता है कि आपका हंटिंग गॉड पैलेस ऐसे बीस्टों का मुकाबला कर सकता है? जूची के जो दो क्लोन एम्प्रेस के बगल में खड़े होते हैं और उनके इंप्रेशन एक जैसे होते, जाहिर तौर पर इस मौके पर वो भी चौंक गए थे। सबसे पहले एम्प्रेस ने वास्तव में इस फॉर्मेशन को पूरी तरीके से कंट्रोल कर लिया था। दूसरा, उन्होंने ताइक्सू बीस्ट की इतनी पावरफुल पावर की उम्मीद कभी नहीं की थी। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है, मैं आपकी चिंताओं को जानती हूँ, आप डरते हैं कि मैं हंटिंग गॉड पैलेस के खिलाफ एक्शन लूंगी, लेकिन क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा? अगर मैं आपके हंटिंग गॉड पैलेस को डिस्ट्रॉय करना चाहती तो इसके लिए मुझे रेनकार्नेट होने की जरूरत नहीं है। क्या आप इस पर विश्वास करते हैं? और एम्प्रेस के जो वर्ड होते हैं वो एकदम नॉर्मल ही लग रहे होते हैं कि हंटिंग गॉड पैलेस उसकी नज़र में जैसे कुछ भी ना हो। साथ ही एम्प्रेस ने भले ये मजाक में कहे हो, लेकिन एम्प्रेस का लहजा एकदम सीरियस होता है और उसने जो ग्लोरी अपेयर की थी इन वर्ड्स के साथ वो एकदम सीरियस लग रही होती है। दोस्तों जूची एकदम हैरान हो गया होता है क्योंकि भले ही वो हजारों सालों से हंटिंग गॉड पैलेस का लीडर था, लेकिन ये कहा जा सकता है कि अपने बिहेवियर के साथ वो पूरी तरीके से कंट्रोल में था। लेकिन इस टाइम पे वो एम्प्रेस के बगल में खड़ा हुआ होता है तो उसने केवल एक सबऑर्डिनेट की तरह ही बिहेव किया होता है। यहाँ तक कि उसने अपना गुस्सा तक अपेयर करने की हिम्मत नहीं की। जो देखकर जूची अलर्ट तरीके से कहता है, एम्प्रेस तो क्या हमें मिलकर ताइक्सू वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर देना चाहिए? तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती मुझे नहीं पता, और काफी कैजुअल आंसर दे देती है। जो सुनकर तो जूची ने सोचा था कि एम्प्रेस काफी ज्यादा सेल्फिश होगी, लेकिन अप्रत्याशित तौर पर उसे ऐसा अनएक्सपेक्टेड आंसर मिला था जिसने एक पल के लिए उसे हैरान कर दिया। तभी जूची तुरंत ही कहता है, जुआन ट्रू रेलम पे आने का ताइक्सू वर्ल्ड का मोटिव क्या है। आखिरकार उसका मोटिव भी खुद की पावर को बढ़ाने और अपनी आर्मी को लीड करने का था, और उसे इस बात का एहसास भी नहीं था कि उसका वर्ल्ड अभी भी इतने बड़े खतरे पे है जो पूरे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकता है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती तो क्या तुम इस बात को लेकर टेंशन में हो? लेकिन एम्प्रेस ने अब तक जूची की तरफ देखा भी नहीं था, जैसे कि वो ध्यान देने लायक ही ना हो। तभी वो जो जूची होता है, जूसी हैरानगी के साथ एम्प्रेस की तरफ देख रहा होता है। तभी एम्प्रेस तुरंत ही कहती है चलो इसे समझाना मुश्किल है, इसीलिए इसे भूल जाओ, चलो इस लंबी कहानी को छोटा कर देते हैं। ये जुआन टियान टू रियलम को डिस्ट्रॉय करके सेनेक्सी पर अटैक करने वाले हैं, और अगर आप इसे समझ सकते हैं तो बात सिर्फ यही है। जो सुनकर जूची चौंकते हुए कहता है जुआन टियान ट्रू रियलम को डिस्ट्रॉय करना और सेनेक्सी पर अटैक करना। लेकिन जैसे ही जूची को झटका लगा, दूर से एक ब्लास्ट की आवाज आती है और ये आवाज काफी खतरनाक होती है। और सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन से निकलने वाली जो गोल्डन लाइट थी वो रुकी नहीं थी, चाहे ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट ने कितनी भी पावर क्यों ना लगाई हो, आखिरकार वो अपनी लिमिट तक पहुंच गया था, जिससे उसका डिफेंस आर्मर धीरे धीरे ओपन हो जाता है और ये रेज उसकी बॉडी से जाकर टकराती है और एक तेज चीख निकलती है। ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट की बॉडी काफी बड़ी थी, जो कि उसका फायदा था, लेकिन ये उसका नुकसान भी था। एग्जाम्पल के तौर पर इस कंप्लीट अटैक के कारण वो इससे अब बच नहीं सकता था। जब ये लाइट उसकी बॉडी से टकराती तो उसकी बॉडी चकनाचूर होने लगती है और गहराई से टकराते हुए ताइक्सू बीस्ट की बॉडी पे कछुए की तरह पैटर्न दिखाई देने लगते हैं, जो देखकर ऐसा लग रहा था कि अब ये बीस्ट ब्लास्ट करने वाला है। तभी आवाज आती है ताइक्सू बीस्ट ब्लास्ट करने वाला है। और ताइक्सू वर्ल्ड के जब लोग ये सुनते तो अचानक ही वो फाइट करना बंद कर देते हैं और सभी डायरेक्शन में जितना जल्दी हो सके यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, क्योंकि बीस्ट फटने वाला था और इसका एक्सप्लोजन काफी बड़ा होगा। और ऐसा लग रहा था कि वो जानते थे इस ब्लास्ट के बारे में। साथ ही जिस स्पीड से उन्होंने पीछे की तरफ भागा होता है वो काफी ज्यादा घबराहट वाले इंप्रेशन के साथ था। तभी एम्प्रेस अपने हाथ को घुमाती है और पूरे ही सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन के कंट्रोल को चेंज कर देती है और जूची भी तुरंत ही सिचुएशन को समझ लेता है और ऑर्डर देता है कि हर कोई पीछे हट जाओ। जैसे ही आवाज फैली हंटिंग गॉड पैलेस के सभी लोग बहुत स्पीड के साथ पीछे की तरफ आ जाते हैं सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन की तरफ। जूची हर किसी को प्रोटेक्ट करने के लिए सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन को कंट्रोल करना चाहता था और जैसे ही वो हाथ उठाता तो serious cloud chasing heaven formation उसकी गोल्डन लाइट अचानक ही सभी हंटिंग गॉड पैलेस के लोगों को घेर लेती है, जो देखकर जूची मौके पर ही हैरान हो गया था, मानो वो झिझक रहा था और उदास होकर जैसे वो सोच रहा हो कि हंटिंग गॉड पैलेस का मास्टर कौन है। दूसरा ताइक्सू सेनेक्सी की बॉडी जिससे काफी रिच एनर्जी निकल रही होती है, उसे देखकर ऐसा लग रहा था कि एक बार जब ये ब्लास्ट होगी तो ये आधे एरिया को तो तबाह कर ही देगी। साथ ही ताइक्सू बीस्ट की बॉडी से अब गोल्डन लाइट निकल रही होती है, मानो जैसे ये लाइट उसकी बॉडी में कंप्लीट लेवल पर पहुंच गई हो, जो उसकी बॉडी को अंदर से तबाह कर रही है। उसकी पूरी बॉडी धीरे धीरे फैलती जा रही थी, मानो ये अब किसी भी टाइम पे फट सकती है। और जहां तक उन स्टार की बात है जो ताइक्सू बीस्ट के पीठ पर खड़े हुए थे, वे सभी लोग गायब हो गए होते हैं और दूर एक दूसरे ताइक्सू बीस्ट पर खड़े हुए देखे जा सकते थे। हालांकि जब ये ब्लास्ट करने वाला होता है कि तभी अनगिनत एनर्जी अचानक ही फ्लो होने लगती है और दूसरे ताइक्सू गॉड की तरफ इकट्ठा होने लगती है, जैसे कि अपनी लास्ट एनर्जी को जितना ज्यादा हो सके ट्रांसफर करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अगले ही पल पूरा प्लेस अचानक थम गया होता है, मानो सभी की सांसें रुक गई हो और हर किसी का दिल कस गया हो। यहाँ सांसें लेना भी मुश्किल था। यहाँ तक कि इस एनर्जी को देखकर जूची ने भी अपनी मुट्ठियां कस ली होती हैं और वो भी घबराया हुआ होता है। केवल यहाँ पे एम्प्रेस ही होती है जो एकदम टेंशन फ्री खड़ी हुई होती है। तभी तैक्सु सिनेक्सी जोर धमाके के साथ ब्लास्ट करता है और एक पल के लिए बिल्कुल एक सन में बदल गया होता है, जिसका वाइल्ड और डिस्ट्रक्टिव ऑरा चारों तरफ फैल रहा होता है और लाइट की जो पहली लेयर होती है गरज कर दूर की तरफ जा रही होती है और एक बूम की आवाज आती है, जिसके बाद इस खतरनाक एनर्जी के कारण जो कंप्लीट वाइड होता है वो पलट गया होता है। इसके चारों तरफ सब कुछ बिखर गया होता है। भले ही इस जगह पर टावर ऑफ किलिंग से काफी दूर ब्लास्ट हुआ हो, लेकिन फिर भी इसने टावर ऑफ किलिंग को हिला कर रख दिया था, जहां पे जॉन क्रॉस लेग बैठा हुआ होता है और इस फ्लक्चुएशन से अचानक ही जॉन कांप जाता है और जाग जाता है। लेकिन इस टावर पे बिना किसी आवाज के अभी भी काफी शांति होती है। साथ ही इस कपकपी के साथ जॉन जब अपनी भौहें चढ़ाता है तो वो जानता था कि बाहर की फाइट काफी ज्यादा खतरनाक होगी और जब वो अपने बगल में देखता है तो काफी हैरान होता है। बिंगुन रैबिट ह्यूमन बॉडी में बदल गई होती है और उसका चेहरा जॉन से दो अंगुल की दूरी पर होता है, जो टेंशन के साथ जॉन को देख रहा होता है। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है, ओए क्या कर रही हो? और जॉन तुरंत ही पीछे हट जाता है बिंगुन रैबिट को इतना क्लोज देखकर। जो देखकर बिंगुन रैबिट तुरंत ही कहता है, क्या आपका काम हो गया? आप कब तक कल्टीवेट करते रहने वाले हैं? जॉन के कानों में बिंगुन रैबिट की आवाज जब पड़ती है तो ऑब्वियसली ये एक लड़की की आवाज ही थी, लेकिन हल्की सी हार्ड लग रही होती है, जिससे जॉन को लगता है कि जैसे उसने किसी ने उसके कानों पे जोर से रेडियो में या कि डीजे में कुछ बुरा चिल्ला दिया हो। एकदम बेकार कानों से खून आने वाली आवाज। जॉन ने बिंगुन रैबिट को इग्नोर कर देता है और अपनी आंखें बंद कर लेता है, लेकिन अचानक उसे महसूस हुआ कि उसके कान खींचे जा रहे हैं और एक तेज चिल्लाने की आवाज आ रही है कि क्या तुम बहरे हो। जो सुनकर जॉन अपनी आंखें खोलता है और बिंगुन रैबिट को गुस्से से देखता है कि क्या हुआ। मैं अभी भी सोच रहा हूँ कि तुम किस टाइप के रैबिट हो जो एक कुत्ते से भी ज्यादा बदतर हो। ऐसा लग रहा था कि एम्प्रेस के बाहों में रहने वाला बिंगुन रैबिट और सामने खड़ा बिंगुन रैबिट एकदम अलग थे। और अगली बार तो जॉन निश्चित तौर पर एम्प्रेस से कहेगा कि चाहे वो कहीं पे भी जाए इस रैबिट को पीछे ही छोड़े, मतलब पीछे ना छोड़े, हर टाइम पे अपने साथ ही रखे, क्योंकि तभी ये ज्यादा शांत रहता है। तभी जॉन तुरंत कहता है, आप जो चाहे वो कर सकती हैं, लेकिन यहाँ चिल्लाइए मत, चुप रहना ही सबसे अच्छा है। और बिंगुन रैबिट को यहाँ चारों तरफ उछल कूद करते हुए देखकर जॉन सीधा ही उसे गुस्से से टोक देता है। तभी बिंगुन रैबिट तुरंत ही कहती है, हाँ ये कहना तो आसान है, लेकिन एम्प्रेस ने मुझे आपको प्रोटेक्ट करने के लिए कहा, अगर आप चले गए तो पिटाई मेरी होगी, आपकी नहीं। जो सुनकर जॉन बिंगुन रैबिट को इग्नोर करके वापस से आंखें बंद कर लेता है। जॉन कल्टीवेट करने में फोकस करना चाहता था क्योंकि ये उसका सबसे अच्छा टाइम था और उसके पास ज़्यादा टाइम नहीं था। इसके अलावा जो यान को एम्प्रेस द्वारा बताई गई चीज़ों की भी ज़रूरत, चिंता करने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि अगर एम्प्रेस सिचुएशन को सॉल्व नहीं कर सकती तो फिर उसकी प्रेजेंस भी कोई भी मैटर नहीं करती। तभी विंग रैबिट की आवाज़ फिर से आती, क्या आप अभी भी कल्टीवेट करना चाहते हैं? क्या आपका काम नहीं हुआ? और जॉन की तरफ देखते वो अपनी आंखें बंद करके गुस्से से तहाड़ने लगती है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहती है, कल्टीवेट करना बंद करो, बाहर की फाइट काफ़ी इंटरेस्टिंग है, चलो चलें और देखें। इस तरीके की फाइट टेन थाउजेंड ईयर्स में देखने में भी काफ़ी रेयर है, क्या आप इसे जाकर देखना नहीं चाहते?
बिंगुन रैबिट को ऐसा लग रहा होता है कि जो यान फाइट देखने से डर रहा है और सॉफ्ट रहने की स्ट्रेटजी बना रहा है कि चुपचाप पीछे छिप कर रहो। तभी विंगुन रैबिट तुरंत कहती, चलो चलकर इसे देखते हैं, ये सच में काफी ज्यादा मिस्टीरियस होगी, मैं आपसे वादा करती हूँ। क्या तुमने सुना, क्या तुम बहरे हो? दोस्तों जॉन जिसने अपनी आंखें बंद कर रखी होती वो महसूस कर सकता था कि उसके आंख कानों के चारों तरफ मक्खियां उड़ रही हैं, लेकिन एक बार कल्टीवेशन में डूब जाने के बाद बाहर की आवाजों को रोका जा सकता था और जॉन को कल्टीवेशन के लिए मिले इस प्रीसियस टाइम को जॉन जाने नहीं देना चाहता था। आखिरकार एम्प्रेस उसके लिए इतनी ज्यादा मेहनत कर रही थी तो उसे एम्प्रेस के एफर्ट्स को यूजफुल तो बनाना ही होगा। इसलिए जॉन ने बिंगुन रैबिट पर ध्यान देना बंद कर दिया होता और ये देखकर बिंगुन रैबिट कि जॉन जाने को रेडी नहीं है, वो अकेले ही एक्शन लेने के लिए तैयार होता है। लेकिन इस टाइम पे जोइंग का प्रेशर फैल जाता है और क्रूअल बीस्टों के बीच ब्लड लाइन में ऑब्वियसली डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है। इसलिए जोइंग की ब्लड लाइन के कारण विंगुन रैबिट को पीछे हटना पड़ता है और उसकी आंखों में डर होता है और वो तुरंत ही रैबिट में बदलकर एक तरफ लेट जाती है, जो दूर से देखने पर प्यारा लग रहा होता है, लेकिन आप क्लोज से उसकी आंखों में पागलपन देख सकते थे, जो बिल्कुल भी प्यारी चीज़ नहीं होती। और यहाँ पे तो क्यूटनेस का इससे कोई लेना देना ही नहीं होता। दोस्तों जान का जो कोई फाउंडेशन था वो थर्टी बिलियन प्लस हो गया होता है, लेकिन जाहिर तौर पर थर्टी बिलियन जोयान की लिमिट से बहुत दूर है, क्योंकि अभी भी एनर्जी बढ़ रही थी और इसी स्पीड से अगर एनर्जी बढ़ती रही तो फोर्टी बिलियन और फिफ्टी बिलियन, यहाँ तक कि इससे भी ज़्यादा ओरिजिन क्वी जान के पास हो सकती थी। और अब जब आप इस तरीके से ओरिजिन क्वी फाउंडेशन तक पहुँच जाते हैं तो ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा डरावना होगा और आपको ओरिजिन क्वी की फ्रीडम का एहसास होगा और आप अपने बैटल स्किल को बिना किसी टेंशन के उपयोग कर सकते हैं, चाहे जितनी ज़्यादा पावर के साथ यूज़ करना हो। आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी कि आपका कोई और खत्म होगा। साथ ही आप और भी ज़्यादा पावरफुल बैटल स्किल्स को भी परफॉर्म कर सकते हैं, भले ही आप कुछ टाइम के लिए एम्परर इमॉर्टल लेवल पर नहीं पहुंचते, फिर भी आप अपनी पावर को एम्परर इमॉर्टल लेवल के वॉरियर की तरह यूज़ कर पाएंगे और उनसे फाइट कर पाएंगे। साथ ही आप और भी ज़्यादा फॉर्मेशन टाइप बैटल स्किल्स को भी यूज़ करने में कैपेबल होंगे। हालांकि फॉर्मेशन टाइप बैटल स्किल्स को यूज़ करने का केवल नुकसान यह है कि इसके लिए बड़ी मात्रा में सोर्स की ज़रूरत होती है और इसमें टाइम भी काफ़ी लंबा लगता है। हालांकि फॉर्मेशन टाइप बैटल स्किल ज़्यादा से ज़्यादा एनिमीज को कवर कर सकती है और काफ़ी स्पीड से उन्हें डेंजरस इंजरीज भी पहुंचा सकती है, लेकिन ये सिर्फ इतना है कि बैटल स्किल का लेवल भी केवल क्रिएशन लेवल पर ही रह सकता है, क्योंकि इसके लिए काफ़ी ज़्यादा हार्ड इनहेरिटेंस की ज़रूरत होती है। बैटल स्किल जितना ज़्यादा पावरफुल होगा उसका इफेक्ट उतना ही खतरनाक। अगर एशियंट लेवल का बैटल स्किल है तो इसका यूज़ करने के लिए आपके पास कम से कम इमॉर्टल पावर तो होनी ही चाहिए। हालांकि जॉन पहले इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू करने के लिए क्यूरियस है, लेकिन एम्प्रेस ने जो कि जोयान को कहा, जिससे जोयान को अब चिंता नहीं थी। वो फाइटिंग गॉड के लेट स्टेज में मतलब पीक लेवल पर था, जो कि फाइटिंग स्टेप का लास्ट स्टेप होना चाहिए, जिसके बाद जोयान का अगला स्टेप एम्परर इमॉर्टल ही है। लेकिन त्याने डेमन गॉड का लास्ट इनहेरिटेंस किलिंग टावर ढह गया होता है और इससे हाई क्वांटिटी में जो डेमोनिक एनर्जी और सोर्स एनर्जी होती है वो जोयान की बॉडी में आ चुकी होती है और बाकी की एनर्जी इस इमॉर्टल फॉरेस्ट में बह गई होती है। साथ ही जिस स्पीड से ये किलिंग टावर ढह रहा होता है, उस हिसाब से जॉन के पास अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा था। और जोयान के लिए अब इसमें कल्टीवेट करने का जो टाइम था वो लास्ट स्टेप पर होता है। और अगर आप दोबारा ऐसी कोई जगह ढूंढना चाहते हैं तो ये इतना आसान नहीं होगा कि आपको इतनी ज़्यादा रिच सोर्स एनर्जी वाली कोई प्लेस मिल सके। लेकिन यह है कि कल्टीवेशन के लिए प्रेजेंट टाइम की सिचुएशन को आप आसान बना सकते हैं, क्योंकि इस सिचुएशन को हमेशा बनाए रख पाना आसान नहीं होगा। उसी समय ताइक्सू डेमन ताइक्सू जो बीस्ट होता है वो ब्लास्ट करता है और उसकी एनर्जी फ्लैक्चुएशन पागलों की तरह इमॉर्टल फॉरेस्ट में फैल गई होती है। और जिस जगह पर वो फाइट कर रहे थे वो जगह तेज़ी से डिस्ट्रॉय हो जाती है और वहाँ एक वाइड स्टॉर्म क्रिएट हो जाता है। हालाँकि तभी अचानक ही इमॉर्टल फॉरेस्ट के आसपास का स्पेस बह जाता है और यह कहना कि इमॉर्टल फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय हो गया के बजाय ये कहना बेहतर होगा कि इमॉर्टल फॉरेस्ट ने उन्हें एक अलग ही प्लेस पे भेज दिया होता है। हंटिंग गॉड पैलेस और एम्प्रेस भी इसमें शामिल थे। जब पे पीछे मुड़कर देखते तो वो देखते कि इमॉर्टल फॉरेस्ट से वो पहले ही गायब हो चुके हैं। ज़ाहिर तौर पर इस तरह की फाइट पूरे के पूरे इमॉर्टल फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर देगी। इसलिए कोई आश्चर्य की बात नहीं कि इमॉर्टल फॉरेस्ट ने सीधे उन्हें वर्ल्ड पे ट्रांसफ़र कर दिया था ताकि कंप्लीट इमॉर्टल फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय करने के बजाय कुछ प्लेस खो दिया जाए तो ये कोई बड़ी बात नहीं होगी। जहाँ तक कि वर्ल्ड की बात है, भले ये डिस्ट्रॉय भी हो जाए, ये फिर से ठीक हो जाएगा। लेकिन एक पावरफुल बैटल एक खतरनाक वाइड स्टॉर्म भी क्रिएट कर देगा, बेशक। जुआन टियान ट्रूरियम सेनेक्सी वर्ल्ड का सब वर्ल्ड है, लेकिन इसका वाइड स्टॉर्म सेनेक्सी के वाइड स्टॉर्म से बहुत अलग है। कम से कम इस लेवल की जो फाइट है वो सेनेक्सी को हिलाने के लिए अभी भी इम्पॉसिबल होगी। हालाँकि एक ताइक्सू बीस्ट के खत्म हो जाने के बाद जिंगुई और बाकी के लोग दूसरे ताइक्सू बीस्ट पर खड़े होते और नहीं पता था कि वो क्या सोच रहे हैं, लेकिन ये बात तो साफ़ थी कि उन्होंने एक बीस्ट को खो दिया था और जुआन टियान ट्रू रियलम में इंटर होने के बाद आखिरकार यह पहली बार था। लेकिन जिंगुई का ताइक्सू बीस्ट के डिस्ट्रॉय होने के बाद भी पीछे हटने का कोई इरादा नहीं था। इसके बजाय वो अभी भी पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़ा हुआ होता है और उसकी नज़र जूची के क्लोन और एम्प्रेस पर पड़ रही होती है। वो तुरंत ही कहता है तो ये ग्रेट रॉयल एम्प्रेस हैं। जिंगुई जैसे ही बड़बड़ाता है, केवल उसका चेहरा खुला हुआ होता है, लेकिन आप सीधे उसकी बॉडी से निकलने वाले ऑरे को महसूस कर सकते थे। और ये बात तो साफ़ थी कि ताइक्सू के लोगों से अलग इसका ऑरा होता है, जिन्हें जॉन ने पहले मारा था। साथ ही आर्मर के अंदर के सभी लोग फाइटिंग इमॉर्टल लेवल के वॉरियर होते हैं। जहाँ तक फाइटिंग गॉड की बात है तो जो यान को भी अब तक ऐसा कोई वॉरियर नहीं मिला, जबकि जिंग हुई उसका जो वाइट गॉड आर्मर थी उसे इसकी परवाह नहीं थी, क्योंकि उसका ऑरा पहले ही फाइटिंग गॉड लेवल पर पहुँच चुका था और ऐसा लगता था कि उसकी पावर अभी भी कम नहीं है, कम से कम फाइव स्टार फाइटिंग गॉड तो होनी चाहिए। इसीलिए जो वो अपना चेहरा दिखा रहा है वो उसके आसपास के ताइक्सू लोगों से अलग है। जिंगहुई के चेहरे पर घबराहट भी नहीं, वो ताइक्सू सेनेक्सी की पीठ पर शांति से खड़ा हुआ है और उसके पीछे की फिगर भी नहीं घबराई हुई होती, बल्कि चुपचाप खड़े होकर सामने देख रही होती, जैसे सब कुछ उनके कंट्रोल में हो। जूचे के बगल में जो एम्प्रेस होती हैं, इसलिए जूचे अपने बीच पे खड़ा होकर न तो ईगो फुल होता है और न ही उतावलापन दिखाता है, लेकिन बस उसके पीछे वर्ल्ड में हल्के धब्बे देखे जा सकते थे और इन लाइट प्लेस को देखकर जूची की आँखें सिकुड़ गई होती है। उसने देखा था कि एक एजोर कलर की लाइट प्लेस हल्का हल्का मूवमेंट कर रही है और आप इसे महसूस कर सकते थे कि यह चीज उन्हीं की तरफ आ रही है, जैसे जूची के दिल में एक अचानक ही अननोन सा थॉट अपेयर होता है। जैसे ही ये एज्योर डॉट उनके पास आता है, जूची का तो दिल ही सिकुड़ गया होता है, क्योंकि ये जो नीली लाइट होती है ये ताइक्सू सेनेक्सी की आंखें बन गई होती है और उनके चारों तरफ देखने पर सात या आठ ताइक्सू बीस्ट होते हैं जिन पे सभी पर फिगर खड़ी हुई होती है। तभी जूची को समझ में आया कि ताइक्सू बीस्ट को नष्ट करने के बाद भी जिंगू इतना शांत क्यों दिख रहा है। जाहिर तौर पर उनका सपोर्ट बैच आया है, लेकिन ये सिर्फ फर्स्ट रो थी जहां तक ताइक्सू बीस्ट के डिस्ट्रक्शन की बात है, इससे उन्हें कोई भी फर्क नहीं पड़ा। लेकिन धीरे धीरे आए हुए सात या आठ ताइक्सू बीस्ट को देखते हुए उन्होंने एक को नष्ट कर दिया, इसीलिए आज वो इस जगह पर हंटिंग गॉड पैलेस को भी डिस्ट्रॉय करने की स्ट्रेटजी बना रहे थे। जूची तुरंत ही कहता है डैम इट, वास्तव में ताइक्सू के पास सपोर्ट है। उसने पहले ताइक्सू की पावर को कम करके आंका था, अगर अभी भी सपोर्ट है तो थंडर हंटर गॉड पैलेस के पास मौजूदा ताकत के साथ अब उनके पास इनसे फाइट करने के लिए पर्याप्त पावर नहीं थी और अगर वो करते हैं तो उन्हें भारी कीमत चुकानी होगी और इस फाइट में हजारों लोग मारे जाएंगे, क्योंकि हंटिंग गॉड पैलेस का फाउंडेशन एक बार जब सैकड़ों हजारों सोल्जर तक नहीं हुए, मतलब एक बार हजारों सोल्जर्स तक पहुंच गया होगा, सैकड़ों हजारों सोल्जर तक, तो हंटर गॉड पैलेस को भी डिस्ट्रॉय कर दिया जाएगा। लेकिन अब जूची को समझ में आया कि उसकी लाइफ लंबे टाइम से हंटिंग गॉड पैलेस से जुड़ी हुई है और हंटिंग गॉड पैलेस डिस्ट्रॉय हुआ तो वो जिंदा नहीं रह पाएगा। जूची को उम्मीद नहीं थी कि हालात एक पल में बेकाबू हो जाएंगे, लेकिन लकीली ये केवल उसका क्लोन है जो यहाँ जा रहा है। जूची जो अभी भी हंटिंग गॉड पैलेस में दूर है, वो पहले से ही कुछ तैयारी कर रहा था, लेकिन ये फाइट वास्तव में हारी जाती है तो हंटिंग गॉड पैलेस डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसलिए अब जो कुछ भी वो करना चाहता है वो किसी भी इमरजेंसी सिचुएशन के लिए हंटर गॉड पैलेस के फाउंडेशन को सेफ रखना चाहता है। वो तुरंत ही कहता है एम्प्रेस अब हमें क्या करना चाहिए, और जूची एम्प्रेस की तलाश करता है क्योंकि इस सिचुएशन में ऑब्वियसली अब सब कुछ एम्प्रेस पर ही डिपेंड होता है। लेकिन जब वो पलटता है तो वो हैरान रह जाता है क्योंकि एम्प्रेस गायब हो चुकी थी। दूसरी तरफ ये जो ताइक्सू सेनेक्सी बीस्ट होते हैं इन्हें पूरी तरीके से हंटिंग गॉड पैलेस को घेरने के लिए इकट्ठा किया गया होता है, जिसके बाद ताइक्सू का बंदा तुरंत ही कहता है तो तुम हमें फंसाने के लिए एम्प्रेस के साथ एकजुट हो गए। ये बंदा गुस्से में होता है, इसे एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं होता। वो तुरंत ही कहता मरने के लिए तैयार हो जाओ। जिंग हुई तो गुस्से में होता है और उसकी आवाज एकदम एरोगेंट। और यहाँ पे नाइन ताइक्सू गॉड धीरे धीरे अपने मुंह को खोलते हैं और ये देखा जा सकता था कि उनके मुंह से पागलों की तरह एनर्जी इकट्ठा हो रही है और इस एनर्जी को अगर आप रोकना चाहते हैं तो आपको इसकी कीमत चुकानी होगी। दूसरी तरफ इस टाइम पे सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन भी गायब हो चुकी होती क्योंकि इसने एम्प्रेस के कंट्रोल को खो दिया था, इसलिए जूची अपने दांतों को पीसता। ये तो साफ था कि उसे भी इस पर भरोसा नहीं था कि एम्प्रेस एक हाथ से इस फॉर्मेशन को कंट्रोल कर सकती है। हालांकि वो तुरंत ही एंड पॉइंट साइन को चेंज करते हुए सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन को खड़ा करता है, क्योंकि अगर वो इस बीस्ट के अटैक को रोकना चाहता है तो केवल यही फॉर्मेशन एकमात्र रास्ता थी। जिसके बाद एक आवाज आती है, हर कोई, ये फाइट हंटिंग गॉड पैलेस के ओरिजिन से रिलेटेड है, मुझे माफ कर देना। जैसे ही जूची ने ये चिल्लाया हुआ होता है अनगिनत चीखों की आवाजें आती हैं, क्योंकि सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन की जो पावर थी हजारों सोल्जर्स की एनर्जी से आती थी और जूची ताइक्सू के खिलाफ अगर लड़ना चाहता था तो वो केवल मामूली पावर के साथ इनके साथ फाइट नहीं कर पाएगा और अगर वो इस अटैक को नहीं रोकता तो इन बीस्टों के अटैक से हंटिंग गॉड पैलेस लगभग खत्म हो जाएगा, ज़्यादातर लोग तो मारे ही जाएंगे। जूची पागलों की तरह एनर्जी को अब्जॉर्ब कर रहा होता है जिससे वो ज़्यादा पावरफुल अटैक कर पाए। और चेजिंग क्लाउड फॉर्मेशन को चलाने के लिए पर्याप्त एनर्जी को इकट्ठा कर पाए, तब इस अटैक को रोकना पॉसिबल हो सकता था। Serious cloud chasing formation void में गोल्डन लाइट के साथ ग्लो हो रही होती है और काफी मिस्टीरियस रुइंस इसमें चमक रहे होते हैं। हंटेड गॉड पैलेस के हजारों लोगों की आंखों में एनर्जी का लगातार फ्लक्चुएशन दिखाई दे रहा होता है। हालांकि इस टाइम पे कुछ इमॉर्टल लेवल के पावरफुल हाउस पावर हाउसेस ने अपने एनर्जी को फॉर्मेशन में डालने के लिए कदम बढ़ा लिए होते हैं, तो कुछ ऐसे भी वॉरियर थे जो बिना किसी हिचकिचाहट के सीधे हवा में उड़ गए होते हैं, जहां तक कि वो फॉर्मेशन में पहुंचते हैं तो उनकी ब्लड फॉग भी डिस्ट्रॉय हो जाती है और उन्होंने अपने लाइफ को ही हंटर गॉड पैलेस के लिए सेक्रीफाइस कर दिया होता है। ये एकदम फियरलेस होते हैं और अपनी लाइफ को भी सेक्रीफाइस करने के लिए तैयार थे, क्योंकि शायद इसी तरीके से वो हंटर गॉड पैलेस को बचा सकते थे और दूसरों की लाइफ को भी। साथ ही ये बैटल एकदम ब्लडी और क्रूअल बैटल था और ओरिजिन की लड़ाई थी। और एक मूवमेंट के बाद नाइन बीस्टों की जो लेजर बीम होती निकलती है और हंटिंग गॉड पैलेस के सैकड़ों हजारों लोगों की तरफ बढ़ती है। ऐसा लग रहा था मानो ये हंटिंग गॉड पैलेस के सभी सैकड़ों हजारों लोगों को एक साथ डिस्ट्रॉय कर देना चाहती थी, लेकिन अगर ये हंटिंग गॉड पैलेस को डिस्ट्रॉय करना चाहते हैं तो जूची तुरंत ही कहता है आप आउटर वर्ल्ड के लोगों, आप अभी भी इसके लायक नहीं हैं। जूची की आंखों में गुस्सा फूट पड़ा होता क्योंकि उसने उस टाइम पे एम्प्रेस पर विश्वास नहीं किया था, लेकिन ये एम्प्रेस के ही वर्ड थे जिसने अचानक ही उसे एहसास कराया था कि भले ही कई ऐसे काम किए हों जो बाकियों को गलत लगते हों, लेकिन यही दुनिया का नियम था कि रिसोर्सेज के लिए हर जगह पर फाइट होती है और फाइट ही आपको स्ट्रांग बना सकती है। स्ट्रांग पर्सन की ही रिस्पेक्ट होती है और वही जिंदा रहने के लिए क्वालिफाई होता है। तो स्ट्रांग बनने के लिए आपको रिसोर्सेज पर कब्जा करना ही होगा। हालांकि जूची इससे ज्यादा कुछ नहीं है, कम से कम वो इतना बुरा भी नहीं है कि वो अपने वर्ल्ड को धोखा दे सके। उसके दिल में अभी भी अपने वर्ल्ड के लिए अफेक्शन और लव है जो कि अनएक्सपेक्टेड नहीं है, क्योंकि आखिरकार चाहे कुछ भी हो उसका ब्लड अभी भी योहाइनेस के ब्लड से मैच करता है। तो उसके लिए अपने लोगों को बचाना सबसे पहली प्रायोरिटी होगी। आखिरकार जूची योहाइनेस की वर्ल्ड एनर्जी का क्लस्टर है तो उसके पास भी योहाइनेस जैसे थॉट होने चाहिए। जूची का हैंडप्रिंट साइन बदल रहे होते हैं और तेजी से सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन से एक तेज लाइट निकलती है जो इन लाइन लाइट की तरफ बढ़ जाती है और तुरंत ही वो लाइट इन लोगों को भी घेर लेती है। जब ये लाइट गोल्डन लाइट से टकराती है तो एक खतरनाक तेज आवाज निकलती है और वाइड में एक ब्लास्ट होता है, लेकिन स्पेस के क्रैक होने का कोई भी सीन नहीं होता। ये सिर्फ इतना है कि वॉइड बस फ्लैक्चुएट हो रहा होता है और अगर ये अपनी लिमिट तक पहुंच जाता है तो ये एक वॉइड स्ट्रीम को जरूर क्रिएट करेगा, लेकिन ये ऐसी चीज नहीं है जिस पर अभी ध्यान दिया जाना चाहिए। और जिस टाइप पे लाइट के एक नाइन रेज अपेयर हुई होती हैं, आधी लाइट बुझ गई होती हैं। ऐसा लग रहा था कि सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन की पावर का मुकाबला करना अभी भी मुश्किल था। तब सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन के लिए मुकाबला करना मुश्किल था। जूची तुरंत ही कहता है हमें इसे रोकना होगा। जैसे उसने चिल्लाया होता अनगिनत लोग फिर से अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस करते हैं और अचानक ही पावर एक बार फिर से बढ़ जाती है। पावर के बीच का टकराव केवल इस बात पर डिपेंड करता है कि दोनों में से किसके पास ज़्यादा एनर्जी है, सोर्स एनर्जी और इमॉर्टल पावर। साथ ही टैक्सो बीस्ट के मुंह से निकलने वाली कोई भी लाइट रेज आसानी से एक स्टार को डिस्ट्रॉय कर सकती थी।
और एक वर्ल्ड के अंदर इंटर हो सकती थी। लेकिन अगर हंटिंग गॉड पैलेस नाइन बीस्ट के अटैक को रोक सकता है तो उसे ज्वांटियन टूरिलम के बीच में नंबर वन पोजीशन पर सक्सेसफुली रखा जा सकता है। ये गोल्डन लाइट को देखते हुए जो अभी भी कॉम्पिटिट कर रही होती है, टैक्सो बीस्ट की पीठ पर बैठे हुए सभी लोग काफी ज्यादा हैरान होते हैं। उनकी भौहें तनी हुई होती है जाहिर तौर पर। उनमें से किसी ने भी नहीं सोचा था कि हंटिंग गॉड पैलेस इतना खतरनाक झटका सह सकता है, लेकिन कोई भी जल्दबाजी नहीं दिखाता क्योंकि भले ही नाइन टैक्सो बीस्ट अपनी सारी एनर्जी ही खत्म कर दें, हंटिंग गॉड पैलेस बना रह सकता था, इस पर किसी को भरोसा नहीं था। और अगर बचते भी हैं तो फिर उन्हें आसानी से डिस्ट्रॉय किया जा सकता था। हालांकि हंटिंग गॉड पैलेस द्वारा दिखाई गई कमिटमेंट टैक्सू के लोगों की इमेजिनेशन के परे थी। उन्होंने नहीं सोचा था कि टैक्सू के इस अटैक को ये लोग इतनी देर तक रोकेंगे। अब वो पेशेंस रखने में कैपेबल नहीं थे। हालांकि नाइन लाइट का रुकने का कोई भी इरादा नहीं होता और ये continue series cloud chasing formation पे गिर रही होती हैं। और एक बार जब ये क्लाउड फॉर्मेशन डिस्ट्रॉय होगी तो ये लाइटें सीधा ही इन लोगों के अंदर घुस जाएंगी और इन्हें मार डालेंगी। हालांकि जूची को भी पता था कि इस तरीके का अटैक दोनों ही टीमों को थका देने वाला होगा और इसका यूज दूसरी बार करना इम्पॉसिबल होगा। और जब तक वो इस अटैक का सामना कर सकते हैं वो एक खतरनाक फाइट के अंदर एंटर होंगे और हंटर गॉड पैलेस के सैकड़ों हजारों सोल्जर्स के लिए कॉम्पिटिट कर पाना पॉसिबल नहीं होगा। भले ही ये दुखद था, कम से कम वो ऐसे खतरनाक अटैक से डिस्ट्रॉय होने के बजाय लड़कर मरना ज्यादा पसंद करेंगे। साथ ही आवाजें इनफाइनाइट लग रही होती है और बढ़ जीते हुए चल रही होती हैं, जिससे हंटिंग गॉड पैलेस के भी काफी सारे लोग डिस्ट्रॉय होते हैं। अनगिनत लोगों ने अनगिनत डिवाइन कोई पिल निकाली थी, उन्हें मुंह में भर लिया होता है और इसकी पावर को सीधे ही फॉर्मेशन के अंदर डाला होता है। कुछ तो अभी भी सपोर्ट के लिए अब हेल्पलेस लग रहे होते हैं, लेकिन वो अभी भी इस अटैक को रोकने के लिए पूरी कोशिश कर रहे होते हैं। हालांकि ऐसा लग रहा था कि इन बीस्टों की पावर अभी भी काफी स्ट्रांग है और इसी तरीके से अगर ये चलता रहा तो गोल्डन लाइट बैरियर पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तभी जूची अपने दांतों को पीस लेता है और एक बार फिर से पता था उसे कि फॉर्मेशन टूटी तो नुकसान बड़ा होगा, लेकिन अब उसके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता। वो तुरंत ही कहता है टैक्सू वास्तव में बहुत स्ट्रांग है। हालांकि उसने टैक्सू को हमेशा ही कम समझा था और टैक्सू ने हमेशा ही काफी लो प्रोफाइल रखी थी। उसे उम्मीद नहीं थी टैक्सू इतना पावरफुल होगा। वो तुरंत ही कहता है मैंने सोचा था कि एम्प्रेस का वापस से जिंदा हो जाना ही सबसे खतरनाक अपोनेंट होगा मेरे लिए, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि जुआन टियान ट्रू रियलम में छिपा हुआ ताइक्सू क्लेन इतना ज्यादा पावरफुल होगा। और इस तरीके की पावर को देखते हुए मुझे नहीं लगता कि जुआन टियान ट्रू रियलम के अंदर कोई भी इनसे आसानी से उलझ सकता है। जहां तक कि हंटर गॉड पैलेस भी काफी ज्यादा हार्ड रेजिस्टेंस फील कर रहा होता है। जूची के माथे से पसीना बह रहा होता है क्योंकि ये गोल्डन लाइट देखते ही देखते खत्म हो रही थी और सीरियस क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन अपनी लिमिट तक पहुंच गया था। एक बार लाइट खत्म हुई तो उनका गेम भी खत्म हो जाएगा। अब ये गोल्डन लाइट की लास्ट रेस खत्म होने वाली होती है और हंटिंग गॉड पैलेस के हजारों लोगों के चेहरे पर डर, पर अब उन्हें पता था कि पीछे हटने के लिए कोई जगह नहीं। अब वो केवल मर सकते थे, लड़ सकते थे, तभी एक आवाज़ आती है, हर कोई, मुझे आप सभी के लिए खेद है। और जूची उदास होकर सभी की तरफ मुट्ठी भींच लेता है, क्योंकि अब उसके पास कोई भी ऑप्शन नहीं था। वो तुरंत ही कहता है, सभी ने अपना कंट्रीब्यूशन करने की सबसे अच्छी कोशिश की, लेकिन शायद हम इन नाइन बीस्टों का मुकाबला नहीं कर सकते। आखिरकार ताइक्सू वर्ल्ड अभी भी पावर के मामले में उनसे काफी ज्यादा आगे था। वो क्रूअल बीस्टों को एकदम किलिंग वेपन में बदलने में कैपेबल था अपनी स्टैक टेक्नोलॉजी का यूज करके, इसलिए डिफरेंस और भी बड़ा हो जाता है। और जीची को कभी भी नहीं लगा कि ताइक्सू इतना बड़ा खतरा बन सकता है और केवल अज्ञानी पर्सन इतना फियरलेस हो सकता है। ऐसा लगता है कि प्रॉब्लम्स ने अब अपना पतरा बदल दिया था। आखिरी गोल्डन लाइट जैसे ही गायब होती है, सभी की सभी नाइन लाइट रुकती नहीं, बल्कि हंटिंग गॉड पैलेस के सैकड़ों हजारों लोगों की तरफ बढ़ती हैं और जूची द्वारा कंट्रोल की जा रही फॉर्मेशन कांपने लगती है, जैसे कि इसमें तेज अटैक हुआ और ये गिरने वाली है। जूची तुरंत ही कहता है, क्या ये स्ट्रेटजी एम्प्रेस की थी? वो धीमी आवाज में बुदबुदाता है, लेकिन अब इसकी परवाह करने के लिए देर हो चुकी थी। हालांकि जब जूची देखता है कि उसके ताइक्सू बीस्ट की नाइन बीम अटैकों के सामने उसके हंटिंग गॉड पैलेस के लोग डिस्ट्रॉय होने वाले होते हैं, तो वो तुरंत ही मुट्ठी भींच लेता है और आंखें लाल हो जाती हैं। आखिर इन सभी लोगों ने ऑनेस्टी के साथ उसका सपोर्ट किया था, तो उसे भी इन लोगों के लिए एकदम ऑनेस्ट रहना होगा, वरना हंटिंग गॉड पैलेस को एक साथ एकजुट करना इम्पॉसिबल होगा। हंटिंग गॉड पैलेस की एनर्जी धीरे धीरे मंद पड़ रही होती, मानो उसकी एनर्जी खत्म हो रही हो। और इस टाइम जूची भी निराशा में पड़ गया होता है। हालांकि हंटिंग गॉड पैलेस को बचाने के लिए एक और तरीके का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन ऐसा कोई साधन नहीं कि अब उसका विरोध कर सके। साथ ही हंटर गॉड पैलेस के लोग जब इस नाइन रेस को अपनी तरफ आता हुआ देखते हैं तो उनकी आंखों में निराशा होती है, वो केवल अपने लक को एक्सेप्ट कर सकते थे। हालांकि जब ये लाइट कि तभी अचानक ही उस फॉर्मेशन से एक बार फिर से गोल्डन लाइट ग्लो होने लगती है और ढहने वाली फॉर्मेशन अचानक फिर से ब्राइट हो जाती है और एक चमकदार लाइट निकलती है, जैसे कि सीरीज क्लाउड चेजिंग फॉर्मेशन पहले की तरह ही जिंदा हो गई हो। तभी जूची भी अपना सिर उठाकर हैरान हो जाता है, क्योंकि इस टाइम पे वो इस फॉर्मेशन को कंट्रोल नहीं कर रहा था। तभी यह अटैक वापस उन नाइन रेस को रोक देता और उन पर हावी होने लगता है, जो देखकर ताइक्सू बीस्ट के ऊपर खड़ी हुई सभी फिगर चौंक जाती हैं। और अगले ही पल हंटिंग गॉड पैलेस में सैकड़ों लोग एक बार फिर से राख में बदल गए होते हैं। मतलब ऐसा वो सोच रहे थे, लेकिन अगले ही पल मूवमेंट उल्टा हो गया होता है और अब ये उन्हें राख में बदलने के लिए अटैक आ रहा होता है। ताइक्सू बीस्ट के ऊपर सभी की नजरें दूसरी तरफ अट्रैक्ट होती हैं, तो इमॉर्टल जंगल के इमॉर्टल फॉरेस्ट के ऊपर घुमावदार वॉर्टेक्स के ऊपर एक बड़ी सी फिगर खड़ी हुई होती है। उसे देखकर जिंगहुई की आंखें सिकुड़ गई होती हैं और इमॉर्टल फॉरेस्ट से निकली हुई ये बड़ी सी फिगर कोई और नहीं बल्कि एक ताइक्सू बीस्ट होता है। और इस ताइक्सू बीस्ट के ऊपर दो फिगर खड़ी हुई थी और अगर आप ध्यान से देखें तो आप उस पर थोड़ी सी परिचित फिगर को देख सकते थे। ये वही थी जो जूची के पास थी, लेकिन ये अब दूसरी जगह दिखाई देती है। बेशक ये एम्प्रेस होती है और उसके बगल पर एक फिगर होती है जिसने व्हाइट गॉड आर्मर पहना हुआ होता है और उसके सिर को ढकने के बजाय उसने सिर को दिखा रखा होता है, जो देखकर वो बंदा तुरंत ही कहता है, ऐसा लगता है इस ताइक्सू बीस्ट में कुछ भी गलत नहीं, उसे टीम पे वापस आने दो। लीडर तुरंत ही कहता है और अपने बीस्ट को बुलाता है, लेकिन ये बीस्ट उसकी तरफ देखता भी नहीं, बल्कि अपने मुंह को खोलकर एक एनर्जी बीम अटैक तुरंत ही उसकी तरफ चार्ज करते हुए कहता है, ले ये खा। और ये तुरंत ही नाइन बीस्टों के ऊपर पड़ती है, जो देखकर ताइक्सू वर्ल्ड के लोग चौंक गए होते हैं और जिंगुई की आंखों में भी शौक होता है कि आखिरकार ताइक्सू बीस्ट को बुलाने के बाद भी उनकी बात क्यों नहीं सुन रहा। वो तुरंत ही कहता है, ये गलत है, ताइक्सू बीस्ट ने हमें धोखा दिया है, इम्पॉसिबल। लेकिन ये बीस्ट अब उनके कंट्रोल के बाहर था। तो चलो गाइस, सब नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे कि ये बीस्ट किसके कंट्रोल में है।
आई होप नेक्स्ट एपिसोड इससे भी ज़्यादा शानदार होगा। तो लाइक से सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट एपिसोड पे। Good afternoon three family.